Today we will continue Agaricus in part 30 of mycology. तो mycology के ट्वेंटी नाइन्थ पार्ट में हमने Agaricus शुरू किया था और उसमें मैंने आपको Agaricus का वेजिटेटिव स्ट्रक्चर के बारे में बताया था और साथ में मैंने फेरी रिंग्स के बारे में बताया था और ये भी बताया था कि जो वेजिटेटिव स्ट्रक्चर होता है वो माइसीलियम से बना होता है और ये वेजिटेटिव माइसीलियम जो होता है तीन तरह का होता है। One is primary mycelium, another is secondary mycelium and the third one is tertiary mycelium. जो प्राइमरी माइसीलियम होता है ये बेसिडियोस्पोर के जर्मिनेशन से डेवलप होता है और ये मोनोकैरियोटिक टाइप का होता है। It is इधर ऑफ प्लस स्ट्रेन और माइनस स्ट्रेन। जिस भी स्ट्रेन का बेसिडियोस्पोर से ये डेवलप हुआ है उस स्ट्रेन का ये माइसीलियम डेवलप होगा, मोनोकैरियोटिक होगा। इसके बाद में जो दूसरी तरह का माइसीलियम जो होता है वो सेकेंडरी माइसीलियम होता है, जो कि प्राइमरी माइसीलियम के फ्यूज़न से या सोमेटोगेमी से ये डेवलप होता है, जो कि डाइकैरियोटिक होता है and it is a long lived mycelium और सबसे ज़्यादा तादाद में यही माइसीलियम अंडरग्राउंड मिलता है। और ये जो माइसीलियम, जो डाइकैरियोटिक माइसीलियम जो होता है, ये कॉम्पैक्टली अरेंज होकर के इस माइसीलियम से जो फ्रूटिंग बॉडी डेवलप होती है, जिसे हम basidiocarp कहते हैं, तो ये माइसीलियम जो कॉम्पैक्ट अरेंज हो जाता है, ये माइसीलियम टर्शरी माइसीलियम कहलाता है। तो टर्शरी माइसीलियम जो है वो डाइकैरियोटिक माइसीलियम ही है, पर ये कॉम्पैक्टली अरेंज्ड माइसीलियम है। ओके, अब ये जो, अ, माइसीलियम जो डाइकैरियोटिक माइसीलियम जो होता है, जो सबटरेनियन होता है, यानी अंडरग्राउंड माइसीलियम जो होता है, क्योंकि, अ, माइसीलियम, अ, ज-, जो है ज़मीन के सतह के अंदर ग्रो करता है और ये एक रिंग में ग्रो करता है। ये एक सेंटर पॉइंट से चारों दिशाओं के अंदर ये एक सर्किल के अंदर ये ग्रो करता है और जो इसके एजेस जो होते हैं, बीच का पोर्शन जो होता है आफ्टर सर्टेन टाइम ये डेड हो जाता है, it dies away with the age. But जो पेरिफेरल माइसीलियम होता है, उस पेरिफेरल माइसीलियम में जो राइजोमॉर्फ्स होते हैं, उन राइजोमॉर्फ से फ्रूटिंग बॉडीज डेवलप होती हैं, जिन्हें हम स्पोरोफोर्स या basidiocarp कहते हैं। तो ये जो फ्रूटिंग बॉडीज जो डेवलप होती हैं, चूँकि ये, अ, मार्जिनल जो आपके पेरिफेरल माइसीलियम से डेवलप होती है, तो ये एक रिंग में ये, अ, डेवलप होती हैं, इसीलिए इनको फेरी रिंग्स कहा जाता है। तो क्यों इन्हें फेरी रिंग्स कहा जाता है? Because of an old superstition that the mushroom growing in a ring indicates the past path of dancing fairies. यानी जो फेरीज जो होती हैं या परियाँ जो होती है, उन नाचते हुए परियों के पाथ को ये रिंग इंडिकेट करती है। इस सुपरस्टिशन के आधार पर इस रिंग को फेरी रिंग कहा जाता है। <clears throat> इसके बाद आज हम बात करेंगे जो Agaricus होता है उसके अंदर जो फ्रूटिंग बॉडी होती है या जिसे हम basidiocarp कहते हैं वो किस प्रकार की होती है। तो पहले हम basidiocarp के बारे में बात करेंगे। तो जो सेकेंडरी माइसीलियम जो होता है, जो कि डाइकैरियोटिक माइसीलियम होता है, ये माइसीलियम जो कॉम्पैक्टली अरेंज होकर के एक टिश्यू लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है, जिसे जिसे हम राइजोमॉर्फ कहते हैं अंदर, तो या जिन्हें भूमिगत तंतु जटा जिसे कहा जाता है, इससे ये एरियल फ्रूटिंग बॉडी डेवलप होती है जिसे basidiocarp कहा जाता है। तो अगर हम basidiocarp को देखें तो basidiocarp के बेसिकली तीन इंपॉर्टेंट रीजंस नज़र आते हैं। पहला रीज़न जो है उसका ऊपर का ये अम्ब्रेला शेप्ड स्ट्रक्चर, जो आपको ऊपर छतरी नुमा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ये छतरी नुमा स्ट्रक्चर, ये this is the umbrella shaped structure, this is called the pilus. इसे क्या कहते हैं? पाइलस कहते हैं छतरी नुमा संरचना को। और ये छतरी नुमा संरचना जो है इसके सेंटर पॉइंट से आपको यहाँ पे रेडियली अरेंज कुछ आपको प्लेट लाइक स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं। ये वाले स्ट्रक्चर्स जो दिख रहे हैं छोटे-छोटे, ये कहलाते हैं गिल्स। इनको कहते हैं हम gills. This is the fertile layer of this pilus, जिसे हाइमेनियम भी कहा जाता है। ओके, दूसरा पार्ट जो इसका है वो कहलाता है, पाइलस के बाद में जो दूसरा पार्ट है वो है stipe. Stipe is a stalk part of the this fruiting body. इस स्टॉक को हम स्टाइप कहते हैं। तो ये जो स्टाइप जो होती है, ये स्टाइप जब पाइलस जब ग्रो होता है उस समय जो इसकी मेम्ब्रेन जो है जिसे वेलम कहते हैं, उसके कुछ पार्ट इस टाइप से जुड़े रहते हैं, तो उस पार्ट को या उस पोर्शन को हम कहते हैं एन्यूलस। तो Agaricus में जो मैच्योर basidiocarp है उसके तीन पार्ट हो गए। One is pilus, another is annulus and the third part is stipe और स्टॉक जिसे कहा जाता है। ये इसके तीन पार्ट होते हैं। जब हम इस स्टाइप का ट्रांसवर्स सेक्शन काटते हैं टीएस, तो यहाँ पर आपको ट्रांसवर्स सेक्शन काटने पर आपको दो तरह की सेल्स इसमें अरेंज नज़र आ रही है। बाहर की तरफ जो ये सेल्स हैं, ये आउटर मोस्ट सेल्स की ये जो लेयर है, ये बाहर वाली, ये कॉम्पैक्टली अरेंज होती है। तो ये जो कॉम्पैक्टली अरेंज हाइफी जो होते हैं पेरिफेरल रीजन के, ये, ये रीजन जो कहलाता है ये कॉर्टेक्स रीजन कहलाता है। और बीच के जो लूजली अरेंज हाइफी होते हैं जिसमें इंटरसेल्यूलर स्पेसेस भी नज़र आती हैं, तो ये रीजन जो है जो लूज, अ, सेल्स का बना होता है इसे मेड्यूला कहा जाता है। तो इस तरह से एक basidiocarp के अंदर जब हम देखेंगे तो जो स्टाइप है उसमें आपको दो रीजन्स नज़र आए, one is cortex and another is medulla. जब हम गिल्स का जब हम ट्रांसवर्स सेक्शन काटते हैं, इसका जब हम टीएस काटते हैं गिल्स का, तो इसका टीएस काटने के ऊपर गिल के इसमें तीन रीजन्स आपको नज़र आते हैं। अभी मैं ब्रॉड बता रही हूँ, बाद में मैं डिटेल में बताऊंगी। One is stroma, another is sub hymenium region या जिसे हाइपोथीसियम भी कहा जाता है, and the third one is hymenium और the fertile part, जिसे जो, जो, अ, जिस पे क्या लगे होते हैं, बेसिडिया लगे होते हैं और उन बेसिडिया पे बेसिडियोस्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। तो hymenium is the fertile layer और ट्रामा जो है सबसे सेंट्रल मोस्ट रीजन होता है गिल का। ओके, तो इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, अभी मैंने आपको सिर्फ इन तीन रीजंस के बारे में बता दिया। इसके बाद हम बात करते हैं कि ये जो basidiocarp है या ये जो फ्रूटिंग बॉडी है ये किस प्रकार से डेवलप होती है। तो हम बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ basidiocarp और स्पोरोफोर इन Agaricus. तो ये जो फ्रूटिंग बॉडी डेवलप होती है या जिसे basidiocarp कहा जाता है, ये basidiocarp बेसिकली राइजोमॉर्फ से डेवलप होती है। और जब मैंने आपको फंगल टिश्यूज़ बताए थे या मॉडिफिकेशन ऑफ, अ, अ, फंगल माइसीलियम जब बताया था, तो मैंने आपको राइजोमॉर्फ के बारे में बताया था कि ये बिल्कुल, अ, उसके फंगल, अ, जो माइसीलियम जो होता है, ये फंगल हाइफी के कॉम्पैक्ट अरेंजमेंट से ये एक रूट लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है जिसे राइजोमॉर्फ कहा जाता है। तो ये राइजोमॉर्फ डाइकैरियोटिक माइसीलियम के कॉम्पैक्टली अरेंज होने से बनता है और इस स्ट्रक्चर को हम टर्शरी माइसीलियम भी बोल सकते हैं। तो ये जो, अ, आपका जो राइजोमॉर्फ जो होता है, ये राइजोमॉर्फ जो है, अ, ज़मीन से बाहर की ओर एक छोटी सी स्ट्रक्चर के फॉर्म के अंदर एक गांठ के फॉर्म में ज़मीन से बाहर निकलता है। ओके, तो जब ये राइजोमॉर्फ जब, अ, अ, न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करता है उस समय इसमें ये basidiocarp या ये, अ, फ्रूटिंग बॉडी जिसे, अ, स्पोरोफोर भी कहा जाता है, ये डेवलप होता है।
ये basidiocarp जितने भी अंडरग्राउंड, जितने भी कवक, अ, तंतु या जिन्हें हाइफा कहते हैं, उनके जो एपिकल, अ, एंड्स होते हैं उस पर ये छोटी सफ़ेद गांठ रंग की गांठ की तरह जो संरचना के रूप में ये उत्पन्न होती है। और ये स्ट्रक्चर्स, ये जो बटन लाइक स्ट्रक्चर्स जब ये, अ, अ, बड़े हो जाते हैं, गोलाकार हो जाते हैं, तो इस अवस्था में ये ज़मीन से बाहर निकल आते हैं और स्टेज को हम कहते हैं बटन स्टेज। तो आपको ये सबसे पहली स्टेज जो आपको नज़र आ रही है, this is the button stage. Okay, अब बटन स्टेज जो है ये जब स्टाइप जब ग्रो करता है और पाइलस की जब एक्सेसिव ग्रोथ होती है तो उस एक्सेसिव ग्रोथ के कारण जो है ये अब, जो ऊपर का जो, अ, अबव ग्राउंड जो एरियल पोर्शन है ये अम्ब्रेला की तरह ये एक ग्रो करता है, स्ट्रक्चर बना लेता है सरफेस के ऊपर। यहाँ पर उस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं पाइलस। तो इस बटन स्टेज में आपको तीन रीजंस नजर आ-, आएंगे। One is the bulbous portion that is called the stipe, ये वाला पोर्शन जो है it is the bulbous stipe portion. Upper umbrella shaped portion जो हेमिस्फेरिकल शेप का दिख रहा है, this is pilus. और ये इन दोनों के जंक्शन के ऊपर जो आपको ये गोल कैविटीज नज़र आ रही हैं, इनको पैरालैमिलर चैम्बर या गिल चैम्बर भी कहा जाता है, ठीक है, जिसके अंदर कक्ष से जो रेडियली प्लेट्स डेवलप होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें कहा जाता है, अ, गिल्स या लैमेली कहा जा, कहा जाता है। तो ये रेडियल, अ, प्लेट्स जो डेवलप होती हैं सेंटर से पाइलस के नीचे, अ, ये इसका हाइमेनियम पोर्शन बनाती हैं। बाद में इसका फर्टाइल पार्ट जो होता है वो हाइमेनियम कहलाता है। ओके, तो जब स्टॉक जब ग्रो करता है तो ये बटन स्टेज, अ, जो है इस, अ, ज़मीन से, सतह से ऊपर उठ जाता है और इसके ऊपर जो, अ, हेमिस्फेरिकल जो, अ, स्ट्रक्चर है या जो पाइलस जिससे डेवलप होता है ये बहुत तेज़ी से डेवलप, ग्रो होता है एज कंपेयर टू स्टाइप। तो इसकी इत-, इतनी तेज़ी से इसकी ग्रोथ होती है कि ये बिल्कुल एक अम्ब्रेला की तरह ये पूरी एक कैप लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है जिसे हम पाइलस कहते हैं। और इसके जो मार्जिन्स होते हैं जो कि, अ, स्टाइप से जुड़े रहते हैं, उन मार्जिन्स को हम कहते हैं वीलम, जो कि, अ, वीलम जो होता है वो मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है। और जब ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है तो ये वीलम जो है ये फट जाता है और जो फर्टाइल लेयर जो होती है पाइलस की वो एक्सपोज हो जाती है और कुछ इस फटे हुए वेलम का कुछ पार्ट जो है इस टाइप से लगा रह जाता है जिसे हम एन्यूलस कहते हैं। ओके, तो in this manner you can see ये जो स्टेजेस आपको दिख रही हैं किस तरह से ये हेमीस्फेरिकल पोर्शन जो है ये काफ़ी तेज़ी से ये ग्रो किया और इसकी ग्रोथ के कारण ये जो वेलम जो है ये नीचे से यहाँ से बस्ट हो जाएगा और बस्ट होने से इस, इसकी जो पाइलस की जो लोअर सरफेस है वो एक्सपोज हो जाएगी, जिन्हें हम गिल्स कहते हैं, जहाँ जिस पे गिल्स लगे होते हैं। Okay, so this is the pilus, this is the stipe, this is pilus, this is stipe. ये पोर्शन आपको क्लियर दिख रहा है और यहाँ पर जो पार्ट होगा जिस पे, अ, ये मेम्ब्रेनस पोर्शन लगा होगा इसे हम कहेंगे एन्यूलस। ओके, इसके बाद एक मैच्योर्ड basidiocarp को हम देखेंगे। This is a matured basidiocarp और इस मैच्योर्ड पार्ट, अ, basidiocarp में क्लियर आपको पाइलस नज़र आ रहा है, गिल्स नज़र आ रहे हैं, एन्यूलस नज़र आ रहा है जिस पे मेम्ब्रेनस पोर्शन लगा है या वेलम के कुछ पार्ट लगा हुआ है फटने के कारण, और आपको स्टाइप नज़र आ रहा है और छोटी-छोटी साथ में आपको बटन लाइक स्टेज आपको साथ में नीचे ज़मीन से निकली हुई भी नज़र आ रही हैं जो डेवलपिंग बेसिडियोकार्प्स हैं। तो इस तरह से ये जो basidiocarp है ये मैच्योर होने के बाद में इसकी जो लोअर सरफेस है उसमें पाइलस के नीचे ये आपको गिल्स नज़र आते हैं। और जब पाइलस का हम सेक्शन काटते हैं, क्योंकि जो डेवलपमेंट होता है वो गिल रीजन में भी साइमल्टेनियसली होता है जब ये basidiocarp ग्रो करता है, तो जब हम इसका ये टीएस काटते हैं, ट्रांस या वर्टिकल सेक्शन जब हम काटते हैं, ओके, उस समय इसके अंदर आपको, अ, यहाँ पर आपको तीन लेंथ के आपको गिल्स नज़र आ रहे हैं। One is quarter length gill, another is half length gill and the third one is full length gill. So ये आपको ये जो रीजन्स नज़र आ रहे हैं ये, ये डिफरेंट लेंथ्स ऑफ गिल्स नज़र आ रही है हाइमेनियम रीजन के अंदर। And this is a cross section of pilus, उसमें भी आप देख रहे हैं ये इस टाइप है और ये पाइलस की जो इनर सरफेस है हाइमेनियम, उस पर आपको ये छोटे-छोटे ये आपको बहुत सारे गिल्स आपको नज़र आ रहे हैं। तो ये स्ट्रक्चर जो है ये basidiocarp का पाइलस का लोअर पार्ट है जिस पे गिल्स लगे होते हैं, उसका स्ट्रक्चर है। इसके बाद में हम डिटेल में बात करेंगे कि किस तरह से इस हाइमेनियम रीजन के अंदर बेसिडिया डेवलप होते हैं और उस पे बेसिडियोस्पोर्स का फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है। तो इस पार्ट को हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। That's all about my today's lecture. Thank you.